श्री हरिदास पूर्ग के वीडियो में आप सभी ने श्र्मन किया अचारे चरन श्री स्वामी ललित किशोरी देव जूग, श्री स्वामी हरिदाज जूग की सर्वो पारिता का वैनन करते हैं और कहते हैं अचारज मनी, रसिकन मनी, सिद्धन मनी, सिर्ताज, ललित प्रिये, प्रगटी अद्बुत के लिके काज की अचार्यों में मनी के समान, रसिकों में मनी के समान और सिद्धों में भी जो मनी के समान उनके भी सिर्ताज स्री स्वामी जू महराज हैं और स्री स्वामी जू महराज कौन की ललित प्रिये प्रगटी सहजी की ललिता महरानी ही स्री स्वामी पर प्रिकट हुई और वै क्यों प्रिकट हुई कि रसिकन को रसिदेन को प्रकटे रसिकानन्द आगे हवे न होएंगे पूरण आनन्द कन्द कि जो रसिक थे उनको भी रस्प्राप्त कराने के लिए उनको भी रस्प्रदान करने के लिए श्री ललता महरानी ही रस्वरूप परिकर्टुई श्री स्वामी जू महाराज के रूप में सुगा करें तो आज की चर्चा विशेष उन सभी साधकों के लिए जो पुरुदेव से शर्णागती गिरन करने के वाद या स्वामी जू से जुड़ने के पश्चात भी नाना भाती के तोटके नाना भाती के काले पीले धागे तिलक्या का जाए जो नग रासी इत्यादी में विश्वास रखते हैं गिरोह की चाल के लिए अंगूटी हाद में पहनना या घोले की नाल बान देना दरवाजे पे जो इस भाती के छोटे छोटकों में विश्वास रखते हैं आज का विशे मुख्यता उनी साधकों के लिए है कि स्री स्वामी जू महाराज को सिद्धन मनी सिर्टाज क्यों कहा गया एक बार की बात है कि परबत पुरी नाम के एक सिर्द्ग बड़ी सिर्द्ध थे कि वह सौ रूप बदलना जानते थे और सौ रूप बदलने के साथ साथ उन्हें रसायन क्रिया में इतने निपोर थे की मिन्टों में कई टंसोना बनाने ऐसी सिद्ध क्रिया कि वह अपने सिद्ध होने के कारण ही एक सेकिंड में उपर के सभी लोग और धराधाम के नीचे जितने भी लोग हैं सभी लोगों की यात्रा वह कुछी छणों में कर लेते थे अपनी सिद्धियों का उन्हें इतना एहंकार तक जिब है अपनी सिद्धियों का पिर्ताप लोगों के सरनों दिखाते और अपना प्रिभाब उन पे जमाते उनकी बढ़ाय भी होती और लोग बहुत सम्मान भी करते थे परंतु उन्होंने एक बार किसी के मुख से सुना कि हे योगी राज आप श्रीधाम निदवन राज में जाईए और महापे श्री स्वामी हरिदाज जू महाराज बिराज के हैं आप जब उनकी शनन में जाएंगे तो स्वयम को ही भूल जाएंगे जब ऐसा उन्होंने किसी के मुख से सुना तो उन्हें बड़ा आश्चर्रे हुआ और कहा जाए तो हिर्दय में थोड़ी सी ठेस भी लगी वह इसलिए कि मैं इतना बड़ा सिद्ध हूँ मुझसे बड़ा सिद्ध इस धराधाम पर कौन है जिसके सन्मुख जाने के पस्चाथ मैं स्वयम को ही भूल जाऊँगा जब उन्होंने ऐसा सुना तो मन में संकोच लिये हुए और कहा जाए तो मन में थोड़ी सी पीड़ा लिये हुए वह श्री धाम ब्रंदावन की ओर बड़े और जब ब्रंदावन की सीमा में प्रिवेश किया तो श्रीधाम ब्रंदावन को डंडवत प्रिणाम करते हुए वह श्री निद्वन राज की ओर गए और निद्वन राज में श्री स्वामी जू के सनमुख हुए स्वामी जी को डंडवत प्रिणाम करने के पश्चात में उनके श्री चर्णों में बिराजमान हुए जब योगी राज श्री स्वामी जू महाराज के श्री चर्णों में बिराजमान हुए फिर उनके सिस्यों ने स्री स्वामी जू महाराज से कहा कि स्वामी जू महाराज यह हमारे गुर्देव और ये बहुत ही बले सिद्ध हैं एकमी मिनट में ये सौ रूफ बदल सकते हैं और ये जहां चाएँ छुप जाएँ इने कोई धून नहीं सकता और ये रसायन क्रिया में इतने निपन हैं की कुछी झणों में कई टन सोना बनासकते हैं और सभी लोगों की यात्रा अपनी योग क्रिया द्वारा ये कुछ ही समय में कर सकते हैं। स्वामी जी का स्वरूप था। स्वामी जी महाराज ने जब इतना उनका बढ़ाई और इतने उनके प्रभाव और सिद्धियां सुनी तो स्वामी जू महाराज ने बड़े सहज भासा में उत्तर दिया और बहुत ही सुन्दर यदि ये ऐसे सिद्ध हैं परन्तु आज इनका भाग्य खुला है जो ये श्रीधाम ब्रंदावन में आए हैं और ब्रंदावन की रटका सेवन कर पा रहे हैं अब दो मानो रिशी राज जो परवत पुरी जी थे उनके हिर्दय में आग लग गई हो कि आज मेरे भागे खुले हैं क्योंकि परवत पुरी जी की आयू एक हजार बरस की थी वह 500 बरस की अवस्था को पूर कर चुके थे और 500 बरस की सेज थी परन्तु जब स्री स्वामीजू महाराज से सुना कि आज इनके भागे खुले हैं तो उनके हिर्दय में पीड़ा हुई कि मैं 500 बरस से इतनी सिद्धियां अर्जित करने के पच्चात क्या आज मेरे भाग खुले हैं ऐसा क्या है ब्रज़रज में अपने एंकार के कारण स्री स्वामीजू महाराज से बोले कि स्री स्वामीजू महाराज मैं 100 रूप बदलना जानता हूँ और मैं ऐसे छुप सकता हूँ कि आप मुझे ढूण के दिखाएं स्री स्वामीजू महाराज बोले कि ठीक है आप जहां चाहें वहां छुप सकते हैं उस समय स्री स्वामीजू महाराज बंदरों को दाना चुआ रहे थे और बंदरों को जब चने डाल रहे थे उस समय लाखो बंदरों के जुण्ड स्री स्वामीजू महाराज के सनमुक ते और योगी राज एक छण में अपनी सिद्धी द्वारा एक बंदर उस भीड में से बन गए अब इतने बंदरों में भे योगी राज कौन से बंदर नहीं पहचानना मानो बहुत थी असंभव है जहां लाखो बंदरों का जुण्डों महाँ पे एक बंदर के रूप में योगी राज का आना रज में बैठ के चनों का सेवन कर रहे हो योगी राज तुरंती समझ गए कि स्वामी जु महाराज कोई साधारन ब्यक्ती नहीं कोई साधारन संत नहीं ये तो कोई दिव्य सक्ती और सिद्ध मालम करते हैं परंतु एहंकात अब भी तूटने का नाम नहीं ले रहा था जब स्वामी जु महाराज पक्षियों के मद्द में दाना देने गए तो योगी राज उन पक्षियों के जुंद में एक छोटे से पक्षी के रूप में आये और जैसे ही स्री योगी राज स्वामी जू के सन्मू का है, स्वामी जू महाराज फिर उन्हें पहचान गए कि योगी राज बहुत ही अच्छा तुम्स आज इस पक्षी के रूप में श्रीधाम रंदावन की रज का सेवन कर रहे हो, अब तो मानो योगी राज के हिदय में पीड़ा का बहार उमड़ाया हो, पीड़ा की आग लग रही हो, योगी राज में इस पिरकार नाना भाती के सो पिरकार से रूप बदले परन्तु जिस रूप में भी स्री स्वामी जू महाराज के सन्मू का है, स्री स्वामी जू महाराज को एक छण न लगा उन्हें पहच चुप जाएं तो मैं आपको ढून सकता हूं। स्वामी जू महाराज बोले ठीक है जैसा आपको चित लगे। स्वामी जू महाराज उसी जगा पे अंतर ध्यान हो गए। और योगी राज में फिर स्वामी जू महाराज को ढूना उन्होंने सभी पक्षियों के। योग सिद्धियां जितनी भी थी। सभी स्वामी जू महाराज को ढूरने में स्वामी जू महाराज को राप्त करने की लगानी परंतु स्वामी जू महाराज का कहीं भेदना मिला अब योगी राज का घमंड मानो चूर चूर हो चुका था। उन्हें अपनी सिद्धियों पर कोई साधारन्संत नहीं हैं अब कोई दिव्यशिद्ध हैं इस पिरकार जब उन्होंने स्वामीजों महाराज के चम्मे में प्रात्ना थी स्वामीजव महाराज बही VER कट हो गए अब योगी राज कि स्वामीजों महाराज आप कहां थे जो मैं आपको ढूंड नहीं पाए तो अचारे चरण इसमें बताते भी हैं कि जोगी ज्ञानी करमठी तकसिंते अतितूर भगवत रशिक अनन्निकेलित रहत नैन भरपूर कि जो योगी हैं ज्ञानी हैं करम कांडों में उल्जे उए हैं हम सब कहा कि काले पीले धागों में उल्जे रहते हैं कि रासी के नगों की अमूठी पहलना वह हमारा भाग्य बदल देंगी या यंत्र मंत्र तंत्र इन समय विश्वास करना तो स्वामी जुमाहराज यहां पर वल्णित करते हैं कि जोगी ज्यानी कर्मठी की योगी बन सकते क्यों क्योंकि जोगी ज्यानी कर्मठी तपसिंते अती दूर कि यह रस्तो योगी ज्यानी कर्मठी और तपसियों से अती ही दूर है तो हम तुमारे ध्यान में तुम हमें कैसे ढूंड लेते क्यों भगवत रसिक अनन्य के नित रहत नेन भरपूर कि जो भगवत रसिक जो स्वामी जू महाराज के भगवत रसिक होने के साथ सथ अनन्य शर्णागत हैं यह तो उनके नित्य नैनों में भरकूर रहते हैं उनके नेत्र सदा इस रस से बरे रहते हैं और स्वामी जू महाराज का पार कैसे पाते हैं योगी राज क्योंकि कहा गया कि नेती नेती कहें सब बेद पुरान धरें मुनी ध्यान ठके मन जातना कि बेद पुरान भी जिस रसका पार नहीं पापाते हैं उसे नेती नेती कहकरी छोड़ देते हैं और जो मुनी जने में ध्यान धरते हैं परन्तु ठके मन जातना कि ध्यान धरते धरते उनका मन धरता है परन्तु उस निप देवों में भी महादेवें भैवी इस नित्य बिहार का ध्यान दरते हैं मुरारी अथाथ स्वयम भगवान श्री कृष्ण भगवान इस रस का ध्यान दरते हैं और जपय मुक्चारी और चार मुकवाले जो ब्रह्मा जी हैं भैवी इस रस का ध्यान दरते हैं परंतु बिना अधिकारी बिहार थमातना अधिकार ना उने कारण नित्त बिहार रस में इनका भी समाना दुरलव हो जाता है क्योंकि यहां तो सहचरी भाव और स्री स्वामी जू के चड़नों का आश्चे लिए विना प्रिवेश नहीं हो सकता जिनका रस इतना दुरलव हो जिनका बिहार स्री स्वामी जू महाराज को योगी राज कैसे दूड़ पाते कैसे प्राक्त कर पाते जब स्री स्वामी जू महाराज के रस रूप को रस रहसे को जाना तो स्वामी जू महाराज के चंड़ों में नतमस्तक हो गए और बोले कि स्री स्वामी जू महाराज मुझे छमा की जि मुझे अपना दास स्वीकार करी परन्तु यहाँ पर स्वामी जू महाराज ने समझाया कि दुरलब दास काई वो बिहारी दास हरी दास अचारे चरण कहते हैं कि दास कहलाना बड़ा दुरलाबय और उसमें भी स्री स्वामिर्यू महाराज का दासरी प्यहारिन दासता अपने एड़दय में लाना क्यों पैसन के पल्टे गई भक्ती बिन विस्वास की जरासई चमग्धमक या प्रवाव किसी की सिद्धियां देखकर या किसी का प्रवक्तव्य देखकर कि कोई प्रवक्ता बहुत अच्छा है उसे सुनकर हम लोग बहुत जल्दी प्रवावित हो जाते हैं और अपने अनन्य तो दूर हो जाते हैं तो इसलिए कहा गया कि दुरलव दास कहाई वो कि हिप योगी राज दास कहलाना अत्यांत दुरलव उसमें भी बिहारी दास बनना क्यों पैसन के पल्टे गई बक्ति बिन विश्वास की जरासी योग क्रिया प्रभाव या धन संपत्ति के लिए बक्ति और विश्वास दोनों ही चले जाते हैं परन्तु योगी रास्तों मानों स्री स्वामी जु महाराज के चर्णों में नत्मस तक हो चुके थे तब स्री स्वामी जु महाराज ने उनके सीस पर अपना हस्त कमल रखा और निप्त बिहार की उन्हें वह दुरलव जहांकी कराई परंतु इससे पूर्व उनसे कहा कि जो तुमारे पास शिद्धियां हैं जो यमना जी में प्रवायत करो उस सब को छोड़ के आओ और सपत लो संकल्प लो की आज के बाद इन किरियाओं को नहीं प्रयोग करोगे और जन संसार को रिजाने के लिए कभी नहीं जाओगे जब योगी राज जी ने अपना ये संकल्प लिया और योग क्रियाएं छोड़ी तब उन्हें स्री स्वामी जु महाराज ने अपनी शर्णागती प्रदान की कहा जाए तब वह अनन्य भाव से स्री स्वामी जु के शर्णागत हो पाए और फिर स्वामी जु महाराज ने जब उनके सीज़ पे अपना हस्त कमल रखा तब वह दुल्लव रस्की जहांकी उने होई और उनका नाम स्री स्वामी जु महाराज ने प्रकास दास रखा इस प्रिकार योही राज को स्री स्वामी जू महाराज ने अपने दिव्य सरूप का दर्संदिया कहा जाए तो स्वामी जू महाराज के जीवन की ये लीला एक बड़ी ही छोटी सी है उनका जीवन ऐसी लीलाओं का अठा सागर है और हम लोग देखें आज इस लीलाओं इसलिए आपके मद्य वयनित किया क्योंकि स्वामी जू से जुड़ने के बाद भी हमारा विस्वास पिरभाव में आकर या किसी की सिद्धियां या मंत्र तंत्र में इतना आ जाता है कि हम स्री स्वामी जू माराज पे भरोसा नहीं कर पाते हैं और अचाजरे कहते हैं मोहे भरोसो स्वामी जू को कि भरोसा सरफ स्वामी जू के चैनलों में वो किसी के प्रभाव में प्रभावित नहों हम किसी के प्रभाव में प्रभावित जब होते हैं तो कही ना कही हमारे मन में होता है, शायद हमारे स्वामी जू महाराज ये काम ना कर पाएं, तो ये काम बहर अंगूठी कर देगी, जो उस जोती इस ने बताई है, या उस सिद्ध ने बताई है, परन्तु इसमी छोटी मान सिक्ता रखके अनन्य भाप का खंडन करना, ये नाम जाप करें, नित्य ही श्री स्वामी जू महाराज का नाम जपें, तभी आपका श्री स्वामी जू महाराज के चल्णों में द्रण अनन्य भाप खून हो पाएगा, इसी के साथ आप सभी नित्य जपें, निरंतर जपें, श्री हरिदास, श्री हरिदास, श्री हरिदास झाल झाल